कि उसमें अलग-अलग में भी चप्टर हो सकते हैं आज का चप्टर की फॉर्स क्लास बिलकुल आज का चाप्टर की बिलकुल फॉर्स क्लास है तो अब बात करते हैं सर यह अपने मेरे प्लांट बढ़ में में मैं चप्टर GO striving tän पढ़ा है डेट इसडेपरीशिएशन है कि आपने 11 क्लास में डेपरीशिएशन के नाम से यह चैम्टर पढ़ा हो गा उसी का मॉडेन नेम आ गया प्रापर्टी युप्लांट एक्रिसेशन कहीं मॉडन नाम प्रापर्टी प्लंट एक्रुमिन्ट सर इस chapter में क्या-क्या पढ़ेंगे जो कि हम first year में आए हैं तो हमारे लिए क्या-क्या new होने वाला है इस chapter में वो भी देख लेते हैं और फिर देखेंगे depreciation किस पर लगता है basic-basic से बिल्कुल जिन बच्चों ने पढ़ा हो नहीं पढ़ा हो बिल्कुल zero से start कर रहे हैं तो सर सबसे पहले तो इसके अंदर हम सीखेंगे method of depreciation method of depreciation हमारे syllabus में that is mainly दो method है जो कि आपने भी पढ़ा है कौन-कौन सा that is SLM और एक होता है हमारा wdv हम आगे इस पर detail discuss करेंगे अभी मैं सिर्फ बता रहा हूँ summary के क्या-क्या हम पढ़ने वाले हैं दूसरा पढ़ने वाले हैं हम provision for depreciation provision for depreciation अगर provision for depreciation हो और तो कैसे calculate किया जाएगा तीसरा हम पढ़ने वाले हैं प्रोविजन प्रोविजन फोर डप्रिशेशन एंड डिस्पोजल अकाउंट एंड डिस्पोजल अकाउंट ये तीसरा टाइप आने वाला है इसके बाद क्या पढ़ेंगे सर इसके बाद क्या पढ़ेंगे सर इसके बाद पढ़ेंगे हम रिवेल्यूएशन रिवेल्यूएशन औफ एसिट जब आपका रिवेल्यूएशन हो जाता है तो क्या होगा अब हमारे बात करें तो ये वाला टॉपिक सरफ 11th क्लास में था आपके सरफ ये ही टॉपिक आपने 11th क्लास में पढ़ा है और थोड़े थोड़े ये टॉपिक भी थे बागी आगे के जितने भी टॉपिक है चाहे चेंज मेथट चाहे रिवेल्यूएशन 11th क्लास में ये टॉपिक नहीं है ये हमारे फर्स एर के टॉपिक है तो सर पेपर में कितने नंबर का चेप्टर पूछा जाएगा तो ये 15 नंबर से लेके 20 नंबर तक का एक कुशन पूछा जाएगा इसमें एक्जाम के अंदर 15 से लेके 20 तक का एक कुशन हो सकता है नॉर्मली मैं 15 का मान के चल रहा हूँ ठीक है? 15 का मानके चल रहा हूँ Sir, please start again Beginning अभी कुछ भी नहीं करा है सिर्फ summary पर चल रहे हैं हम अभी starting में कुछ भी नहीं करा है ठीक है? तो ये तीन चीजे हैं Sir, exam में कौन सा topic आता है exam में कोई भी topic पूछा जाता है लेकिन examiner का favourite topic ये वाला है change method जो कि कई बार पूछा गया है exam के अंदर ठीक है तो चली आईए property, plant and equipment accounting standard 10 depreciation 15-20 अब हम देखते हैं सर और क्या-क्या पढ़ना है तो हम पहले जो start करेंगे sequence चलेंगे पहले ये फिर ये या पहले ये करेंगे मैं numbering लिख देता हूँ पहले हम ये करने वाले हैं फिर number 2 पे ये करेंगे फिर number 3 पे ये करेंगे फिर number 4 पे ये पढ़ेंगे हम और number 5 पे हम ये वाला topic पढ़ने वाले हैं इस तरीके से topic को हम पढ़ेंगे ठीक है तो चलिए पहले topic को हम करने जा रहे हैं that is method of depreciation sir method of depreciation method of depreciation हमारे पास basically है तो खूब सारे method sinking fund method entity method बहुत सारे method होते हैं आपके लेकिन हमारे syllabus में ज़्यादा से ज़्यादा जो questions पूछे जाते हैं that is आपका है दो method जिसको detail में discuss करेंगे first method है that is straight line method straight line इसी का एक और नाम है क्या नाम है reducing cost method sorry इसका नाम है आपका fix installment method fix installment method sir एक और नाम है इसका sir एक और नाम क्या है sir इसका original cost method cost method हम इन सभी method को भी समझेंगे इसके बाद दूसरा method पढ़ेंगे that is return down value method इसके भी खूब सारे नाम है सारे नाम लिख देते हैं पहला नाम है ये दूसरा reducing cost method sir तीसरा diminishing balance method sir तीसरा diminishing balance method चलिए sir इसको एक बड़ा ही popular नाम से जाना जाता है इस method को that is SLM आप सभी ने पहले पढ़ा हुआ है और इसको एक बड़े ही popular नाम से जाना जाता है that is wdv जो इसका first first नाम है that is state line method वहां से बना है ये SLM return down value method यहां से बना है हमारा wtv ये दोनों के नाम में है अब सर एक बात और सर depreciation लगेगा किस पे तो हमेशा याद रखना है आपने सर जो depreciation लगता है method तो पता चला लेकिन लगाओगे किस पे इस method को तो सर depreciation हमेशा लगेगा आपके assets के उपर किस के उपर लगेगा सर assets में भी दो तरीके का assets होता है सर एक होता है हमारा fix assets और एक होता है हमारा current assets आपने सुना होगा 12th class में तो तो सर fix assets पे लगाओगे कि current assets पे लगाओगे सर depreciation हमेशा लगेगा fix assets पे current assets पे कभी भी depreciation नहीं लगता सर current assets में क्या आएगा stock, debtor, BR, cash ये सारा सर fix assets पे भी जब हम depreciation लगाते है तो इसके अंदर भी fix assets को भी दो पार्ट में बाढ़ दिया जाता है that is आपका एक tangible आपने balance sheet में बनाया होगा 12th class में एक होता है intangible तो सर इस दोनों में से कौन से fix assets पे लगेगा इसके अंदर इस पे हमारा fix assets पे depreciation लगेगा tangible पे intangible पे depreciation नहीं लगेगा क्योंकि इस fix assets पे इसको govern करने के लिए AS10 बनाया गया है और इसको govern करने के लिए AS26 बनाया गया है जिसे हम अलग से पढ़ने वाले हैं इसे unit के अंदर तो sir intangible assets पे depreciation नहीं लगता लेकिन intangible assets के उपर किसी न किसी तरीके से valuation कम किया जाता है उसको हम accounting standard 26 के हिसाब से पढ़ेंगे और tangible को तो किस से पढ़ना है हमें AS10 के हिसाब से पढ़ना है sir चलिए sir अब tangible assets में भी दो पार्ट आ जाते हैं हमारे एक ऐसा assets होता है जिसका life finite होता है एक जिसका life finite नहीं होता यानि estimated life है estimated life estimated life estimated life can calculate और यहाँ पे estimated life cannot calculate calculate ठीक है ओके sir अब इसकी बात आ गए estimate life calculate और not calculate तो sir इसके कुछ example चाहिए इसमें आ जाता है है आपका number one plant and machinery number two land and building number three furniture and etc sir इसमें एक ही आता है that is land तो land पे कभी depreciation नहीं लगेगा ठीक है पहले होता था original cost लेकिन अब जो है ना अब थोड़ा सा changes आ गया ES10 में जो कि हम आगे चलके revaluation वाले part में पढ़ेंगे ठीक है तो ये हमारा depreciation किस assets पे लगेगा लगाने के कितने method है sir दो एक कौन सा है sir हमारा SLM और एक कौन सा हमारा sir WDB दो method है एक है SLM और एक है WDB दो method है अब चलिए आईए दोनों में क्या difference है एक theory का भी question इसमें से पूछा जाएगा 10 marks में what is the difference between the SLM and WDB तो पहले इसके अंदर हम क्या करते है differentiate निकाल लेते हैं कि है actual में क्या जैसे for example for example हमने एक machinery machinery हमने suppose करो एक एक 2020 के अंदर एक लाक रुपे का खरीद लिया ठीक है हम same example follow करना चाहते हैं कि same मान के चलो same machinery हमने यहां भी खरीदा ठीक है दोनों पर depreciation लगा के differentiate कर लेंगे हम तो depreciation हमेशा लगेगा साल के end में that is 31 मैं इसे एक चार कर देता हूँ ठीक है क्योंकि आपको चार से ही करना है एक चार कर दिया यह लो तो depreciation लगेगा 31,3,2,0,21 में और जो first year में depreciation लगेगा rate मैं 10% यहां पे लिख रहा हूँ अपने example में तो that is पहले साल का depreciation जो लगेगा वो 10,000 आएगा इस 1,0,10% तो जो की हमारे पास result बचेगा कितना 90,000 फिर से date आएगा हमारा 1,4,2,0,21 और 31,3,2,0,22 आजाएगा यहां पे हमारा depreciation लगेगा अगें जो depreciation लगेगा वो कितना लगेगा सर 10,000 लगेगा और 10,000 depreciation लगा है कैसे लगा है सर यह लगा है हमारा 1,0,00, रुपए के value पे ही लगाया गया है हमारा 10%, 1,0,00, के value पे ही लगाया गया that is अब जो निकलके आगया वो आगया 80,000 update है 1,4,2,0,22 और फिर depreciation लगाएं 31, 3, 2, 0, 23 अगें depreciation कितना लगेगा अगर लगाएं तो 10,000 तो कुछ इस तरीके से इसका system चलता है हमारा ठीक है दूसरी साइड अगर depreciation की बात करूँ तो अगें 31, 3, 2, 0, 21 में आप depreciation लगाओगे और depreciation जो लगेगा 10,000 लगेगा तो पहले साल में अगर आप चेक करें तो दोनों में से किसी में कोई खासा फरक नहीं दिखेगा दोनों ही आपको similar दिखेंगे पहले पहले साल में अगले साल से impact आना चालू हो जाएगा 1, 4, 2, 0, 21, depreciation 31, 3, 2, 0, 22 तो सार depreciation कैसे निकालोगे सार अब 90,000 पे निकालेंगे 90,000 into में 10 by 100 यानि जो balance बच्चा है उसके उपर कितना आएगा 9,000 तो बच्चा कितना सार 81,000 टेट है सार 1, 4, 2, 0, 22 फिर depreciation लगेगा 31, 3, 2, 0, 23 अब किस पे लगाओगे सार अब 81,000 पे लगाएंगे that is 10 by 100 तो क्या आगया 80,100 अब बच गया 72,100 72,900 ठेक है 72,900 तो ये दोनों में depreciation लगाने के methods में दोनों में फरक है कि इसमें कैसे लगाया जाएगा और दूसरे में कैसे लगाया जाएगा यहां तक आप सभी को अगर clear है तो हम आगे क्या difference है इन दोनों में देखते है there was difficult in your app, there was default in your app, पता नहीं का पता है sir, please start again from beginning, आज chapter 1 है, ठीक है आप बताएगे इसमें से कोई doubt है तो आप पूछे जितना करा है और basically यह सारा अभी, आज तो सरफ हम 11 वी वाली सारी बातों को fresh करेंगे दिमाग लगाएगे कि भी यह 11 में क्या क्या पढ़ा था, क्या क्या करा है आज 11 वी वाली बातों से हम बात करेंगे सरफ बढ़ जाए आगे बताएगे बढ़ जाए जाए आप सभी को clear ठीक है, अब बात करते हैं सर major difference कुछ बातें, कुछ खासियत इसमें मैं बता देता हूँ सर क्या खासियत जैसे जैसे मैं बोलूँ, अगर मैं इस पर depreciation लगाऊंगा अगले साल तो अगले साल depreciation क्या आएगा सर अगले साल depreciation आपका आएगा फिर से 10,000, फिर से 10,000 तो आप एक चीज ध्यान दे तो इसके अंदर आपका जो assets का life है ना वो life आपके assets का आदेश और इनका hand raise आदा hand raise का जवाब अभी नहीं दूँगा मैं बाद में देंगे hand raise का भी पहले हम class को start करें तो जितने भी आगे जाओगे तो एक ना एक दिन इसका balance के आ जाएगा 0 लेकिन इस वाले method में ऐसा नहीं होगा हम depreciation लगाते जाएगे point में आता जाएगा आता जाएगा आता जाएगा कभी 0 नहीं हो सकता कभी 0 नहीं होगा पहली बात दूसरी बात इसके अंदर method को देखते हैं सर देखो state line fix installment original cost method अभी देख लेंगे यहाँ पे total अगर मैं depreciation count करूँ एक दो तीन तो तीन सालों का अगर मैं आपसे पूछू ना के बताओ total depreciation that is यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे तीन सालों का total depth करूँ तो क्या आएगा तो यहाँ पे आएगा सर दस हजार प्लस नौ हजार प्लस एटी वन हंड्रेड that is 27,100 तो आगर मैं बोलू कि किस ऐसे कौन से method में बताइए depreciation ज्यादा लगता है तो जवाब है सर SLM वाले method में depreciation ज्यादा लगेगा अगर मैं पूछों कौन से method में assets की value 0 हो सकती है तो जवाब है सर SLM में हो सकता है WDV में नहीं होगा अगर मैं muskill की बात करूँ तो कौन सा method muskill है calculation में तो जवाब होगा सर WDV थोड़ा सा muskill है क्योंकि हर बार इसमें नया निकलता और calculation यहां से मेरे से पूछो तो मैं फटा-फट बिना calculate का बता दूँगा 70 है 60, 50, 40, 30, 20 ऐसे आएगा लेकिन यहां पर मैं नहीं बता सकता तो यह थोड़ा सा muskill रहता है अब बात करें तो starting में अगर देखा जाए तो sir depreciation की अगर हम बात कर रहे है तो depreciation में कौन सा method है जो सबसे ज़्यादा popular है तो sir सबसे ज़्यादा method popular यह वाला method है हमारा जो कि ज़्यादा से ज़्यादा use करते हैं कल के दिन आप graduation के बाद कहीं भी job में जाएंगे तो आपको यही method से depreciation calculate करना पड़ेगा WDV ही ज़्यादा से ज़्यादा use किया जाता है SLM बहुत कम use किया जाता है ठीक है अब हम बात करते है पहला देखो इसका दूसरा नाम क्या है original cost तो sir original cost क्या होता है original cost का मतलब purchase price इसका मतलब है कि depreciation हमेशा purchase price पे लगेगा तो देखो हमने purchase कितने का किया इसी पे लगा दूसरी बार भी किस पे लग रहा है और तीसरी बार भी देखोगे तो purchase price पे इसलिए इसका नाम क्या पढ़ गया original cost method इसके बाद है fix installment method सर इसका fix installment का मतलब देखो हर बार depreciation की जो किस्त है जो depreciation का amount है हर बार fix करा हुआ है दस अजार दस अजार दस अजार तो इसलिए इसका नाम क्या पढ़ गया fixed installment method चलिए सर अभी उपर वाले को देखते हैं इसके बाद देखो आपका क्या है return down value method जो depreciation लगेगा जो down यानि minus करने के बाद जो balance आएगा उस value पे लगेगा तो देखिए पहली बार किस पे लगा minus करने के बाद इस value पे फिर minus करने के बाद इस value पे reducing cost method cost का मतलब क्या होता है सर खर्चा अब बताइए दोनों में से किस वाले में खर्चा कम हो रहा है इसमें क्योंकि इस वाले में cost हमेशा कम पढ़ता है इसलिए इसको कौन सा method दे दिया गया reducing cost method diminishing balance method हमेशा depreciation घटता जाएगा इसमें पहले कितना लगा 10 फिर depreciation का balance हर बार क्या होगा घटता जाएगा अगर मैं इसको एक graphical form में भी देखूँ कि सर कैसे बनेगा ये मान लो ये मैं आपके सामने ग्राफ बना लेता हूँ एक ग्राफ बना लेते हैं आपके सामने और मान लो नीचे मैं लिख रहा हूँ year जैसे कि first year, second year, first year, second year और ये third year और यहां पर भी लिख लिया first year, second year और third year ये मैं करके दिखाऊँगा WDV से और ये मैं करके दिखाऊगा SLM से तो अगर मैं देखूं first year में यहां पर depreciation amount लिख लिख लियते है सर 10,000 20,000 और 30,000 ऐसे लिख लिए, तो पहले साल में कितना डैप लगा था, 10, यानि point यहां आएगा, दूसरे साल में point यहां आएगा, तीसरे साल में point, तो आप देखोगे इसका जो method का line बना, state बना, तो इसलिए इसका नाम भी क्या पढ़ गया, straight line method, इस वाले method में देखो, फिर से ल दूसरे बार में 10 से कम है, मान लो यहां 9 होगा, तीसरी बार में इस से भी कम, तो इसका जो बना, इस तरीके से graph बना, slope में, ठीक है न, तो इसलिए इसका नाम क्या पढ़ गया हमारा dimnissing balance method, क्योंकि यह reduce हो रहा है, तो दोनों का graph है, सर difference पूछा जाएगा, तो कैसे difference बत पे difference है, ताकि मैं यहां पर फटा फट देखके बता दू आपको, कौन से page number पे है, कहा गया कहा है, यह मेरे किस में मिलेगा, किस में मिलेगा, और पीछे चलना होगा, financial account है क्या, कहीं यहां financial account है क्या, नो, बुक में चलते हैं, यहां मिल सकता है, financial account, जे आर मुगा, कोई बुक नहीं, other book, कोई बुक नहीं, financial management, financial account book, चप्टर कौन सा है, नाइन, और आप बताएए page number क्या है, चलिए यहीं पर पढ़ लेंगे, किताब में ही difference है, ना, 9.24, आजाओ भाई, difference आजाओ, यह illustration बता रहे हो क्या, चलिए देखते हैं, कहाँ है, उसके आगे पीछे कोई illustration बता दू, थर्ड, बहुत आगे आगे पिर तो, ओ, यह किदर आगा, चलिए जी, यह रहा, यह रहा difference, ठीक है, चलिए, आज आईए, आपको दिख रहा होगा, इसको हम पढ़ते जाएंगे और समझते जाएंगे, exam के point of view से यह important भी है, देखिए, difference क्या है, पहले दे रखा है dimnacing balance, फिर दे रखा है आपका straight line, कहता है computation method, that depreciation is charged at fixed rate, the original cost in the first year, पहले साल में तो original cost पे लगेगा, then return down value, cost minus depreciation, तो कहने का मतलब है, पहले साल तो original price पे लगेगा, उसके बाद कौन से price पे लगेगा, पचे हुए value पे, यह क्या कहता है, depreciation charge at fixed rate, original cost, the assets, यानि जब भी लगेगा, यह original cost पे ही लगेगा, amount of depreciation, the amount of depreciation goes on decreasing year after year, यानि हर साल हमारा depreciation का amount क्या होगा, घटता जाएगा, घटता जाएगा, जैसे WDV में देखा था, यहाँ पे amount of depreciation क्या रहेगा, remain same, कोई बदलाव नहीं होगा, effect of income statement, तो जहाँ पे ज़्यादा depreciation होगा, उसका income तो कम ही होगा, और जहाँ पे कम depreciation होगा, उसका income ज़्यादा होगा, क्योंकि depreciation is expense, तो कहता है, total burden of the profit loss account is the same earlier year as well as the later year, हर साल same ही रहेगा, because of more depreciation plus repair cost being less, यहाँ कहता है, total burden of the profit and loss account is later year, कहता है, more in the later year, बाद में ज़्यादा होगा, because of charge increase depreciation, आपका क्या होगा, देखो, हमारे खर्चा क्या होगा, machinery चल रहा है, एक debt तो उसके नाम का खर्चा है, एक repair का भी खर्चा हैगा, इस वाले method में क्या होगा, पहले depreciation ज़्यादा, फिर आपका repair ही नहीं, दूसरे साल depreciation लगेगा, तो repair भी आगा, तो depreciation भी घटगा, repair तो दोनों बराबर हो जाता है, लेकिन इस वाले में क्या होगा, depreciation constant रहेगा, repair और आदेगा, तो इसमें वही कहना है, simple सी बात, यहाँ पर खर्चा जादा होगा, आगे देखते हैं सर, depreciation plus more repair cost, book value, book value का मतलब क्या होता है, जो की हम बात कर रहे थे कि यह 0 वाली बात, ठीक है न, जो की 0 वाली बात कर रहे या तो scrap value के बराबर हो जाएगा, calculation, it's required to use mathematical table, mathematical table के जिसाब से हम calculation करते हैं, easy to calculate, इसके अंदर कोई जंजट नहीं है, आपका suitability, repair charge are more later year, absolute, absolence, यह बाद में इसको scrap करना पड़ता है, where repair charge less, जहाँ पे repair charge, और भी बाते लिख सकते हो, सात्वा, यह as per law, as per income tax के हिसाब से, as per income tax act के हिसाब से, यह हमारे लिए, value मतलब कि income tax department इस method को recognize करता है, और income tax department इस method को नहीं मानता, companies act दोनों method को मान लेता है, और बाकी आप इसके नीचे graph भी दिखा सकते हो, जो मैंने बताया था graph, वो graph भी तो इसके नीचे आ जाएगा आपका, तो इस तरीके से आपको 8 से 10 difference इसके बनाने है, और 10 number में आएगा, तो कम से कम आपको exam में 10 difference लिखने होंगे, और यह बहुत बार frequently इसका पूछा गया है, 10 number में यह सवाल, ठीक है, सर page number कौन से book है, जे आर मोंगा है, और page number बता दो एक बार कौन सा है, 9.24 है, 9.24, जे आर मोंगा का 9.24 आपको आपकी किताब में मिल जाएगा, और हाला कि आपको 10 year में भी यह difference बड़े अच्छे से explain किया हुआ है, व यह plus में 10 year, दोनों साथ के साथ लेके चलना पड़ेगा, चलिए आज आते हम come to the point again, sir difference भी देख लिया, सारी चीजे भी देख लिया, अब हम सबसे पहले बात करेंगे SLM की, अभी तक SLM की बात करेंगे पहले, फिर WDB, SLM के अंदर, पहला हमारा method है, that is SLM, अगर SLM की हम बा आते होंगी, अगर आपको rate of depreciation दे दे तो कैसे करेंगे, और rate of depreciation ना दे तो कैसे करेंगे, यानि सर, SLM के अंदर, सर, दो चीजें हैं, सर, दो चीजें क्या हैं, when rate of depreciation not given, जब आपको rate के depreciation का rate ही ना दे, तो कैसे निकाला जाए, दूसरा सर, when rate of depreciation given, ये तो अभी निकाला ही है, when rate of depreciation given, सर, ये तो निकाला ही है, इसमें तो दो राए कुछ भी नहीं है, ये तो simple है, तो हमें सीखना होगा ये, when rate of depreciation not given, तो हमारा depreciation होगा, मैं short form में लिख रहा हूँ, depreciation को DEP, यानि depreciation annual आएगा, क्या होगा सर, depreciation, depreciation होगा, depreciation is equal to, cost, plus, expense, plus, ये expense के बाद, minus, scrap value, divided by, estimated, useful, life, ये हमारा depreciation का formula है, सर, cost का मतलब क्या है, cost is equal to, purchase price, सर, expense का मतलब क्या है, expense is equal to, installation, installation cost, plus, erection, plus, insurance, plus, carriage, यानि किराया, सर, total cost क्या होता है, total cost होता है, purchase, total cost होगा, cost plus, expense, सर, scrap क्या होगा, scrap value, इसके कई सारे नाम है, एक है आपका, salvage value, एक है नाम आपका, reducing cost value, या residual value, इसका मतलब होता है, assets value, at the end of, it's life, assets का value, उसके life end होने के बाद, सर, कई बार पूछ लिया जाता है, rate of depreciation निकाल के बताओ, तो सर, rate of depreciation कैसा निकाला जाएगा, rate of depreciation, is equal to, total is equal to, annual depreciation, divided by total cost, into में, hundred, ये formula है, rate of depreciation निकालने का, तो आप से दोनों चीजे पूछा भी जा सकता है, चलिए, ठीक है, इस पर एक example ले लेते हैं, फिर book वाला question लेंगे, इस पर एक example ले लेते हैं, जैसे मान लो, मैंने अपना AC पर्चेश किया, रुपीज 45,000, और इसमें installation करवाना पड़ा, 5,000, और मैंने insurance भी करवा लिया, 5,000, और इसको last में बेचेंगे, तो scrap मिल जाएगा इसका, 5,000, और मेरा life जो AC कर रहेगा, वो that is 10 years, 10 साल, यह सवाल है, ठीक है, आपको क्या निकालना है सर, depreciation, और rate of depreciation, तो सर, depreciation का formula लगा के फटा-फट निकाल लो, क्या होगा, depreciation is equal to, cost कितना है, 45,000, plus expense, दोनों add on हो जाएगा, 10,000, minus scrap, 5,000, divided by 10, 5,000 रुपया आएगा, annual depreciation, अगर मैं rate निकालूं, तो rate यह रहा, सर, 5,000, divided by total cost, तो total cost कितना है, इंटू मैं 100, मैंने थोड़ा fast करवाया है, क्योंकि आप already 11th class में सीख चुके हो, यह चीजे, बस मैं remind करा रहा हूँ आपको, यह rate का depreciation आगया, 9.1 आगया, 55,000, इंटू मैं 100, 9.09, यह लेजी, बताइए कोई doubt, किसी बच्चे को कोई doubt, जितने बच्चे लाइव में देख रहे हैं, किसी बच्चे को कोई doubt, बुक का नाम जे आर मोंगा है, बहुत सारे बच्चो को class कैसे लेना है, आपको नहीं पता होता कई बार, तो content में जाके, content में जाने के बाद, आपको, folder में लेगा, उस folder के अंदर जाके, आप उस वीडियो को, और साथ के साथ, जितने भी ये classes के notes हैं, ये सारा उसी folder में आपको मिल जाता है, किताब वगेरा, सब कुछ बताया हुआ है, कि कौन सा लेना है आपको, कोई doubt नहीं है, सभी को clear हैगे,